सो हेलो बच्चों, तो चलिए आज का अपना क्वेश्चन बच्चों पैराबोला और लाइन पे है, जो कि jee का पहला पहला प्यार है। तो इस पे आपको मैं अमेजिंग सी एक ट्रिक पहले ही सिखा चुका हूँ कि जब भी पैराबोला और लाइन इंटरसेक्ट करेंगे तो ये एरिया डायरेक्टली इस फॉर्मूले से कैलकुलेट किया जा सकता है, जो कि होता है D cube divided by six times latus rectum. और डी क्या होता है बच्चों कि अगर अपवर्ड या डाउनवर्ड ओपन हो पैराबोला तो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन के बीच की दूरी एक्स एक्सिस पे देख लीजिए, राइटवर्ड ओपन हो या लेफ्टवर्ड ओपन हो तो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन की दूरी वाई एक्सिस पे देख लीजिए। तो चलिए इसी ट्रिक को यूज़ करेंगे तो बिना integration के अपन तीस सेकंड में निकाल लेंगे। तो area bounded by x zero से थ्री होना चाहिए and minimum of these two curves है ना, पहला y बराबर टू एक्स प्लस टू जो कि लाइन है और दूसरा y बराबर एक्स स्क्वायर प्लस टू जो कि पैराबोला है। तो x की वैल्यू जीरो से थ्री और इन दोनों कर्व्स के मिनिमम के बीच का एरिया अगर a है तो ट्वेल्व ए की वैल्यू पूछी गई है। तो सबसे पहला काम तो डायग्राम ड्रॉ करना होगा इसके अंदर। तो कोऑर्डिनेट एक्सिस अपन बना लेते हैं। तो सबसे पहले y बराबर एक्स स्क्वायर प्लस टू, तो y बराबर x square plus two parabola होता है, है ना, अपवर्ड ओपन, और प्लस टू है तो y एक्सिस पे टू यूनिट्स ऊपर चला जाएगा। तो इस तरीके से y बराबर एक्स स्क्वायर प्लस टू, ये two point of intersection with y axis होगा। तो y बराबर एक्स स्क्वायर प्लस टू का ग्राफ ये होगा और टू वाई बराबर टू एक्स प्लस टू तो लाइन है, तो इसमें x की वैल्यू जीरो डालने पर भी y बराबर टू आ रहा है, ठीक है। और अगर दूसरा पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालना है मुझे पैराबोला के साथ, इन दोनों को इक्वेट करूंगा तो टू एक्स प्लस टू बराबर एक्स स्क्वायर प्लस टू। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं, टू से टू कट जाएगा, टू एक्स को उधर भेज दीजिए, तो ज़ीरो बराबर x square minus two x, तो x कॉमन ले लेते हैं तो x times x minus two, तो दो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आ रहे हैं, एक x बराबर ज़ीरो पे जो कि ऑलरेडी पहले हम निकाल चुके थे और दूसरा x बराबर टू पे। तो लाइन आपकी कुछ इस तरीके से निकल जाएगी, है ना। तो एक तो जीरो पे इंटरसेक्ट करी थी और एक x बराबर टू पे। हमें नेगेटिव एक्स एक्सिस के लिए बनाने की ज़रूरत नहीं है लाइन को, क्योंकि x आपका जीरो से थ्री होना चाहिए। तो थ्री अपन मान लेते हैं टू के आगे है, तो ये टू के आगे थ्री है। तो अपने से बोला गया है कि इन दोनों कर्व्स का मिनिमम, तो आप ध्यान से देखिए ज़ीरो से थ्री के बीच में इन दोनों कर्व्स का मिनिमम, तो ज़ीरो से टू में तो कौन मिनिमम है, लाइन ऊपर है और पैराबोला का ग्राफ नीचे है। तो ज़ीरो से टू में अगर आप देखेंगे तो पैराबोला का ग्राफ नीचे है तो वो मिनिमम हो जाएगा, तो पैराबोला के नीचे के एरिया की बात कर रहा है वो, ठीक है। सिमिलरली टू से थ्री में अगर आप ध्यान से देखेंगे तो पैराबोला ऊपर चला गया है, लाइन नीचे रह गई है, तो वो मिनिमम बोल रहा है, तो इस एरिया की बात कर रहा है।
तो क्लियरली अगर आप दिमाग के घोड़े दौड़ाओगे अगर, तो थोड़ा सा समझदार जो बालक होगा, मैं यहाँ पे पॉइंट्स मान लेता हूँ कि ये जो ओरिजिन है इसको ए मान लेते हैं, इस थ्री वाले को बी मान लेते हैं, इसको सी मान लेते हैं और इसको डी मान लेते हैं। तो क्लियरली दिख रहा है कि ए बी सी डी तो एक ट्रेपेजियम है और ट्रेपेजियम में से ये जो एरिया है पैराबोला और लाइन के बीच का, जिसके लिए अपन ने ट्रिक बना रखी है ए बराबर D cube upon six times L R, अगर वो मैं हटा दूं तो रिक्वायर्ड एरिया आ जाएगा जो क्वेश्चन में पूछा गया था। बस इतना सा सोचना था, तो integration करने की ज़रूरत ही नहीं है। और जो बच्चे ये ट्रिक जानते हैं वो विद इन तीस सेकंड इस क्वेश्चन को निकाल सकते थे, ठीक है। तो ट्रेपेजियम का एरिया ए बी सी डी का अगर लिखना है मुझे तो half into sum of parallel sides, तो इस जो डी ए की वैल्यू है वो तो टू है, प्लस अगर मुझे बी सी की वैल्यू निकालनी है तो सी का वाई कोऑर्डिनेट निकाल लेता हूँ कि थ्री पे इस लाइन की वैल्यू क्या आ रही है मेरी, तो थ्री पुट करता हूँ लाइन पे तो क्या आ रहा है मेरा एट आ रहा है। तो इधर से वाई एक्सिस पे कितना वाई कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा सी का एट, तो मेरे पास जो बी सी की लेंथ है वो एट आ जाएगी। तो half into sum of parallel sides into height मेरी जीरो से थ्री तक थ्री हो जाती। तो ये ट्रेपेजियम के एरिया में से मुझे क्या हटा देना है, पैराबोला और लाइन के बीच का एरिया। तो क्वेश्चन में पूछा हुआ एरिया आ जाएगा। तो पैराबोला और लाइन के बीच का एरिया होता है डी का cube divided by six L R. तो ये अपवर्ड ओपन है तो डिस्टेंस एक्स एक्सिस पे कितना है इसका दो है, तो दो का क्यूब क्या हो जाएगा, लिख देता हूँ टू का cube divided by six into latus rectum कितनी दिख रही है अपनी, y बराबर x square plus two, y के आगे कोएफिशिएंट क्या है वन है, तो लेटस रेक्टम की वैल्यू वन है, है ना। तो यहाँ पे सिक्स टाइम्स वन आ जाएगा। <clears throat> उसके बाद अब इसको कैलकुलेट कर लेते हैं, eight plus two ten, ten by two five, five three या फिफ्टीन, माइनस टू का क्यूब होता है अपना एट बाय सिक्स, जिसको फर्दर आप काट के फोर बाय थ्री लिख सकते हैं। तो ये तो अपना ए आया है, अपने से पूछा गया था ट्वेल्व टाइम से, तो इसको ट्वेल्व से इंटू कर देते हैं। तो पंद्रह को बारह से इंटू करेंगे तो क्या आ जाएगा स्टूडेंट्स, एक सौ अस्सी आ जाएगा, माइनस चार बटे तीन को बारह से इंटू करके देख लो, है ना, तो तीन से बारह कटेगा चार बार में, तो सोलह आंसर आता है। तो एक सौ अस्सी में से सोलह चला जाएगा तो final answer would be one sixty four. तो अपना ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। तो एट फर्स्ट आपको ये चीज़ सीखनी पड़ेगी, है ना, और फिर इसका एप्लीकेशन सोचना पड़ेगा। अभी पहली बार में आपको लग रहा होगा कि सर ये ज़्यादा मुश्किल है, लेकिन ये आपको लेबोरियस integration से बचा रहा है बच्चों। और एक बार इसकी हैबिट पड़ी तो आप चंद क्षणों में आंसर लिख पाएंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।